बहराइच की पूरुसांसर सावित्री बाइफुले ने कॉंगर्स पार्टी से इस्तिफा दे दिया है भारती जंता पार्टी छोड़ कॉंगर्स गई सावित्री बाइफुले ने एक साल के भीतरी कॉंगर्स का साथ छोड़ दिया और एलान किया कि अव्वेह अपनी खुद क की पार्टी बनाएंगी बहराइच की पूरु सांसर सावीतरी बाइफुले ने 6 दिसंबर 2018 को लखनव में भाजपा की प्रात्मिक सदस्यता से इस्तिफे का एलान किया था हालाकि उन्होंने अपना कारेकाल पूरा किया था समाचार एजिंसी एनाई के मुताबिक उन्होंने आरोप लगाया कि पार्टी में मेरी आवाज नहीं सुनी जा रही इसलिए मैं इस्तिफा दे रही हूं मैं अपनी खुद की पार्टी बनाऊंगी दरसल पिछले साल ही लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सावीतरी बाइफुले ने भारतीय जंता पार्टी का दामन छोड़कर कॉंगरस का हाथ थामा था बहराइच की पूरसांसद सावीतरी बाइफुले ने 2012 में बिजेपी के टिकट पर बलहा विधान सभा सीट से चुनाव जीता था और 2014 में उन्हें सांसद का टिकट मिला और वह संसद बन पूंची थी वह बिजेपी की दलित महिला चेहरा थी बा बात किया कि भात के शम्विधान को लागो करो आरच्छन कोटा पूरा करो और ये बियम हटाओ बैलेट पेपर से चुनाओ कराओ इसको लेकर मैं अंदुलन करना चाहती हूं तो कॉंग्रेस पार्टी की राष्टिय महासरची परेंका गंधी का जबाब था कि सम्विधान लागो कराना आरच्छन कोटा पूरा कराना ये बियम है इस पर आप बिरोत नहीं कर सकती तब मुझे लगा कि कॉंग्रेस और बीजेपी में कोई अंतर नहीं है और मैंने आज 26 दिशंबर को मैं कॉंग्रेस पार्टी को रिजायन कर दिया हूं और 19 जनौरी को लखनों की र अपना संगठन बनाकर जो बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय का अंदोलन तथा अगत गौतम बुद्ध और बाबा साफ मानिवर कांशीराम साब का अंजोल अंदोलन था इसको गति देने के लिए मैं अपनी पार्टी बनाकर और उस पार्टी के बेंदर तले मैं अंदोलन करूंगी है नहीं वाल